हेलो साथियों, कैसे हैं आप सभी? मैं विवेक एक बार फिर से आप सभी साथियों का आपके अपने परिवार Exampur में हार्दिक स्वागत करता हूं। हम हैं Exampur कलम से क्रांति। साथियों, आपके री एग्जाम की डेट घोषित हो चुकी है। अब सभी जानते तेईस, चौबीस, पच्चीस, तीस और इकतीस अगस्त प्रत्येक दिन दो दो पालियों में आपकी परीक्षा है, कुछ दस पाली में आपकी परीक्षा है। तो इस बार हो सकता है आपका किस पाली में पड़े, क्योंकि पहले तो चार ही पाली होती थी तो एक टॉपिक से लिमिटेड क्वेश्चन आते थे। अब क्या है, क्योंकि दस पाली होती है, क्वेश्चन रिपीट होने के चांस बहुत कम होते हैं, दस परसेंट। तो सारे टॉपिक से आपके क्वेश्चन घूम कर आएंगे। हिंदी में सैंतीस क्वेश्चन है, जिससे कि अगर आप नंबर लगाओगे तो आपके साथ ही चौहत्तर बटे चौहत्तर आप अब स्कोर कर सकते हो। अगर आप थोड़ा सा दम लगा लो तो एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको मेरिट में ऊपर आने में बहुत मदद करेगा। अगर जिसके हिंदी में पैंतीस प्लस मार्क्स हैं, जिसके भी हिंदी में पैंतीस प्लस मार्क्स हैं, उसे फाइनल मेरिट में आने से बहुत मुश्किल नहीं होगी, फाइनल मेरिट में आने के उसके चांस ज्यादा रहेंगे। दूसरी बात, ये आपका समय भी कम लेता है और ये मतलब जैसे होता ना कि कोई एक आप मैथ रीजनिंग करने बैठोगे तो वो आपके कई मिनट ले जाएगा, लेकिन ये जो हिंदी विषय है इससे अगर आप अभी भी खूब प्रैक्टिस करें, खूब बढ़िया से अगर आप इसका मॉक और फुल मॉक और टॉपिक वाइज अगर इसे आप लगाएंगे तो आराम से आप देखोगे, आप ये आदत डाल सकते हो कि आप क्वेश्चन को इतनी कम समय में पढ़ने लगे कि क्वेश्चन ज्यादा से ज्यादा आपका दस से पंद्रह सेकंड में पढ़ लिया जाए, उत्तर आ जाए। अगर आप सैंतीस पे इतना लगाते हो तो सात से आठ मिनट में बहुत आसानी से आप इस पेपर को सॉल्व कर लोगे और जितना समय आपका बचेगा उससे आप अपने दूसरे सब्जेक्ट को दे पाओगे। बस जो बच्चा इस रणनीति पर चल रहा है कि भाई मुझे कम से कम पैंतीस प्लस लाने और सात से आठ मिनट में, तो उसे सैंतीस बटे सैंतीस का टारगेट करना होगा। हिंदी के सिलेबस को कुल चार भागों में बांटा गया है। एक भाषा वाला चैप्टर है जिसमें हिंदी भाषा का विकास, भारत की अन्य भारतीय भाषाएं, जो अन्य भारतीय भाषाएं होती हैं। इसके अलावा आप देखेंगे जो हिंदी की उपभाषा और उसकी बोलियां वहां से उनके जो क्षेत्र होते हैं, अपभ्रंश, प्राकृत, इनसे इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। इसके अलावा कुछ क्वेश्चन नहीं आता। संविधान में हिंदी का जो स्थान है वो थोड़ा किसी अनुच्छेद से पूछ लेता है। इसके अलावा मैंने अभी तक कोई क्वेश्चन नहीं देखा, उम्मीद है आगे भी नहीं होगा। मैं फिर से बता रहा हूं, पेपर बहुत आसान आएगा। व्याकरण की बात करें तो व्याकरण में आप देखोगे मुख्य रूप से जैसे वर्णमाला, लिपि, वर्णमाला लिपि, संधि, समास, विराम चिन्ह, इसके अलावा जितना भी साथी है संज्ञा, सर्वनाम, इनके विकारी रूप, लिंग वचन, क्रिया, उनके विकारी रूप, वाच्य, काल वगैरह, ये सारे के सारे क्रिया काल वगैरह, ये सब किसमें पढ़ोगे? ये सब व्याकरण वाले पोर्शन में, ये मेजर पोर्शन है, इससे आपके 10 से 15 क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है भैया, दो क्वेश्चन आपके भाषा से, एक एक क्वेश्चन आपका रस, छंद, अलंकार, वैसे तो तीन, लेकिन आप इसे तीन से पांच क्वेश्चन भी मान सकते हो, और साहित्य और पुरस्कार से दो से तीन प्रश्न, तो आप देखोगे तीन तीन छह दो आठ, और बाकी जो आपके दस पंद्रह प्रश्न जो बनते हैं वो लगभग शब्द विचार के बनते हैं, जिसमें पर्यायवाची, जिसमें विलोम, अनेकार्थी, तत्सम तद्भव, वाक्यांश के लिए एक शब्द, शुद्ध अशुद्ध वाक्य, इनमें आप लोग बहुत गलती करते हो, समश्रुत भिन्नार्थक इत्यादि, ये भी आपको ध्यान देना पड़ेगा। फिर साहित्य पुरस्कार, ये छोटा सा सिलेबस है, आप मतलब ज्यादा मत पढ़ना, आप ये मत सोचना कि अगर आप बिल्कुल नए नए क्वेश्चन पढ़ोगे तभी आपका एग्जाम निकलेगा। यदि प्रत्येक टॉपिक के आप बिल्कुल बेसिक 25 प्रश्न भी, 25 प्रश्न भी अच्छे से थ्योरी के साथ समझ लेते हैं, अच्छे से थ्योरी के साथ, बिल्कुल एक चैप्टर के 25 प्रश्न काफी हैं, थ्योरी के साथ समझ लेते हैं, तो आपका सैंतीस बटे सैंतीस आने से कोई नहीं रोक सकता। आपको जरूरी नहीं है कि आप दुनिया के सारे अलंकार पढ़ें, नहीं, आपके पेपर में नहीं आएगा। आपके पेपर बहुत सरल आएगा, बहुत सरल मतलब जितना मैं बोल रहा हूं उससे भी सरल। आप एक एक क्वेश्चन मैच कर लेना। अगर मैं ये ना कह दूं कि भाई देखो ये क्वेश्चन तो तुमने तीन चार बार पढ़ा, बस तुम्हारा क्या होना चाहिए कि जितने भी आपके यहाँ पे टॉपिक दे रखे हैं, भाषा के हो, व्याकरण वर्णमाला में हो, संधि में हो, इनके 20 से 25 प्रश्न अच्छे से बार बार मुझे इसी को बार बार रिवीजन करना है। और जब आप मॉक टेस्ट देने बैठोगे लास्ट में 15-20, आपका कोई क्वेश्चन इसमें से गलत नहीं होगा। अभी साथी हमारे पास इसमें दो तरीके, एक तो आप वाईटी से जो पढ़ ही रहे हो, वाईटी माने यूट्यूब से, तो यूट्यूब से तो आप पढ़ ही रहे हो, तो यूट्यूब में सुबह 11 बजे मोहित सर की क्लास चलती है। यूट्यूब में अगर आप देखोगे तो मेरी जो रात की 8 बजे है, ये 8 बजे वाली क्लास काफी है। मतलब आपको कई बार ऐसा लगता है कि क्या एक क्लास से इतना कुछ हो सकता है, आप इसलिए बार बार जगह जगह पढ़ते हो, फिर आप थ्योरी किताब लेकर बैठोगे और कम से कम आप सोचते हो 10,000 क्वेश्चन ना लगा लूं। मैं कहता हूं जरूरत ही नहीं भाई, तुम 300 क्वेश्चनों को 3-4 बार क्यों नहीं लगा लेते। मतलब ये इसकी जरूरत है कि तुम लिमिटेड कंटेंट पढ़ो, लेकिन तुम समझ के पढ़ो। तुम 1000 क्वेश्चन 10,000 क्वेश्चन पढ़ोगे, समझोगे एक में नहीं। ये काफी है। बस तुम रोजाना लाइव आओ, रोजाना किसी भी तरीके से, जो बाद में रिकॉर्ड भी देखते हो, कोशिश करो कि आप रोजाना लाइव आ पाए। 2 मिनट पहले आ जाया करें, मैं 2 मिनट पहले।
इसमें मैं आपको टॉपिक वाइज भी एक बार फिर से करा दूंगा मैराथन में। टॉपिक वाइज मैं आपको दो से तीन मैराथन दे दूंगा बार बार रिपीट करके, और साथ ही आपको मैं इसमें चालीस नए सेट करा दूंगा, चालीस नए सेट करा दूंगा पूरे बिल्कुल पेपर के जैसे, जैसे आपका पेपर आता ना भैया, बिल्कुल पेपर जैसा चालीस नए सेट। और जितने भी प्रीवियस ईयर हुए हैं ये सारे सेट आपको रिवाइज करा दूंगा। ठीक है भैया, अभी इकतीस तक तो मैं प्रीवियस ईयर रिवाइज करा दूंगा, उसके बाद में डेली चालीस नए सेट और बीच में दो से तीन मैराथन, मोर देन इनफ है, आपको कोई क्वेश्चन बाहर नहीं लगेगा। सैंतीस बटे सैंतीस क्वेश्चन आप इस क्लास से प्राप्त कर सकते हैं, बशर्ते कि आप रोजाना इस क्लास को लें। एक वो तरीका कि जिनका कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा कि जी अभी तो हमें कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा उस तरीके से, उनके लिए सबसे बेस्ट है अपना संगम। अभी सुबह मोहित सर ने डेमो दिया, एक एक चीज को इतने अच्छे से एक्सप्लेन किया है, अब समझ जाओगे कि कितने बढ़िया से यहां से भी आपको कोई सैंतीस बटे सैंतीस से रोक नहीं सकता। तो मैं भी तो अभी आपको सुझाव दूंगा, आप अपने हिसाब से देखिए कि आप कैसे, जैसे भी आप देखोगे कल मैंने सत्रह फरवरी वाला निपटाया और आज रात आठ बजे यही मैंने लिंक लगा दिया है। ये जो वीडियो आप ये देख रहे हो ना, मैं यहाँ पे नजर आ रहा हूं, इसी में मैंने लिंक लगा दिया है, यहीं पे सीधा का सीधा लिंक, तो यहां से आप सीधे जा सकते हो। जैसे आप करोगे एक आपकी वीडियो खुलेगी ये वाली। इसमें क्या है, आज हम लोग फिर से अठारह फरवरी वाले दो सेट लगाएंगे। अठारह फरवरी इसी प्रकार जेल वार्डर उनचास पांच सौ अड़सठ इकतालीस पांच सौ बीस, तो इकतीस तारीख तक हम लोग सारे प्रीवियस ईयर रिवाइज करा देंगे। जो प्रीवियस ईयर है वो हमारा जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो कल बहुत अच्छा लगा होगा आपको, ये कॉन्फिडेंस लेवल आपको पता चला होगा कि पेपर सच में ही आता है। हम तो दो तीन क्वेश्चन को सोचकर दिमाग में ले लेते हैं, लेकिन हम सैंतीस में से चौंतीस क्वेश्चन ही देखते कि चलो दो तीन टफ भी आ गए, लेकिन चौंतीस पैंतीस क्वेश्चन तो इजी थे ना। हमें बस उतना दिमाग में रखना है, आपको कुछ भी करके गलत नहीं करना पेपर में, केवल आपको एक्यूरेसी पर ध्यान देना है। मेरा बच्चा केवल आप एक्यूरेसी पे ध्यान देना। दस शिफ्ट है इस बार नॉर्मलाइजेशन बहुत अच्छा होगा, आप बस गलत मत करना एक भी क्वेश्चन, ना ही छोड़ देना, फिफ्टी फिफ्टी ऑप्शन लगाना कि क्या मैं दो, दो ऑप्शंस को हटा सकता हूं, अब मेरे पास दो ऑप्शन बचे, उन दोनों ऑप्शन का अर्थ ढूंढने की कोशिश करना, उन्हें फिर पेपर से मैच करना, और अभी से इसकी आदत डालो जिससे कि आप गलत ना करो, मॉक टेस्ट में आपकी एक्यूरेसी अच्छी आ जाए। मेरी बात आपको समझ में आ रही है? और जिनका कॉन्फिडेंस और जो कि नहीं सर थोड़ा सा और हम लोग उतना अभी नहीं सीख पा रहे, उतनी मतलब मजबूत नींव नहीं है जो बत्तीस तैतीस या जो सत्ताईस अट्ठाईस, तो मैं कहूंगा साथी आप सभी लोग Exampur ऑफिशियल एप्लीकेशन पर जाकर संगम से जुड़ जाइए। ये यूपी पुलिस कांस्टेबल री एग्जाम की तैयारी करे रहे सभी स्टूडेंट्स के लिए अंतिम संजीवनी बूटी है मेरी तरफ से। इसको मैं पहले से मतलब मुझे पहले से अंदाजा था, पहले से आइडिया था कि पेपर कब होगा, मैं उसी के हिसाब से लास्ट के एक महीने के लिए ये संगम तैयार करके बैठा था। ये साथी आप लोग इसको मात्र दो सौ उनचास रुपए में ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें पंद्रह नए मॉडल पेपर आपके घर पर आएंगे जिनसे आप बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हैं। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं और इसमें साथ ही एक प्रैक्टिस बैच है। प्रैक्टिस के साथ ही आपको थ्योरी कराई जा रही है, मतलब बढ़िया क्वेश्चंस के माध्यम से theory practice wise, subject wise, topic wise. और इसमें पुराने जितने भी हमारे वॉल्यूम वन, वॉल्यूम टू के पीडीएफ है वो उपलब्ध है। महाभारत बैच का पीडीएफ भी ऐप पर उपलब्ध है, ये भी बहुत अच्छी चीज है महाभारत। और क्लास नोट्स के पीडीएफ भी उपलब्ध है। इसमें आप सोचिए कि आपको प्रैक्टिस करने के लिए जब पंद्रह मॉडल पेपर, इधर आप थ्योरी प्लस प्रैक्टिस करते जा रहे हैं, आपका कॉन्सेप्ट फिर से रिवाइज या कॉन्सेप्ट आपको आता जा रहा है, उधर आप मॉक टेस्ट लगा रहे हैं और गलती नहीं कर रहे और धीरे धीरे आपके मार्क्स बढ़ने लग रहे हैं। तो ये आपको बहुत फायदा देगा। ये पैसे लगेंगे नहीं, ऐसा लगेगा कि यार इससे कम में इससे बेस्ट चीज क्या मिल सकती थी। एक सौ से पच्चीस से एक सौ तीस क्वेश्चंस की गारंटी है, ना केवल हिंदी, जीके, रीजनिंग, मैथ्स, मानसिक अभिरुचि इत्यादि सब इसमें कवर है। तो कोशिश कीजिए कि अभी आप Exampur official application Google Play Store से डाउनलोड कर लें। जिसके पास नहीं है, जिसके पास है वो उसमें साथ ही पेड कोर्स पर जाकर अपना संगम बैच पर क्लिक करके ऑनलाइन पेमेंट करके अब my course पे चले जाना, वहां पर इसके सारे पीडीएफ इत्यादि अपलोड हो चुके हैं। फिर भी कोई दिक्कत आए तो आप इस नंबर पर कॉल कर लेना, इस नंबर पर व्हाट्सएप। हिंदी का एक तरीका सिंपल सा है, आप रात आठ बजे वाली क्लास में आ जाओ, वो काफी है, या सुबह ग्यारह बजे मोहित सर की होती है, वो भी काफी है, जिसकी आपकी अच्छी लगती हो, कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। दूसरी बात, जो साथी अभी थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन में कमजोर पड़ रहे हैं, थोड़ा सा पीछे रह रहे हैं, उनके लिए मैं आपसे कहूंगा कि केवल हिंदी ही नहीं, बाकी आपको मैथ्स, रीजनिंग, जीके और जितने भी आपके सब्जेक्ट है, मानसिक अभिरुचि इत्यादि, संगम उन सभी के लिए आपका अब तक का सबसे बेस्ट चॉइस होगी कि अब तक की आपने जितनी भी जिंदगी में चॉइस की होंगी, ये सबसे बेस्ट चॉइस होगी कि हाँ भाई मुझे लास्ट में एक मेरा फिक्स टाइम टेबल हो गया सात आठ घंटे का कि भाई सात सात घंटे तो मैं पढ़ ही रहा हूं, जिससे कि मैं हट नहीं पा रहा, फिक्स टाइम टेबल हो गया, मेरी टॉपिक वाइज अच्छे से प्रैक्टिस भी हो गई, मुझे मेरी थ्योरी भी रिवाइज हो गई, मेरी थ्योरी अकेले में ये नहीं हो पाएगा आपसे, मेरी थ्योरी भी रिवाइज हो गई, मुझे फुल मॉक टेस्ट भी मिल गए, चैप्टर वाइज मॉक भी मिल गया, मतलब इससे ज्यादा अब क्या होगा, यही लास्ट में चाहिए था। यही अगर आप अट्ठाईस तीस दिन कर लोगे काम हो जाएगा। तभी आप कोशिश कीजिए कि आप आज कल परसों का वेट ना करें, आज और अभी Exampur ऑफिशियल एप्लीकेशन पर जाकर आप इससे जरूर जुड़ें। मैं आपके साथ ही एक बड़े भाई के जैसा हमेशा अपना प्रयास करता हूं आपके लिए फर्ज निभाने का। मैं कोई गलत चीज नहीं बताऊंगा और ना ही मैं दो सौ उनचास रुपए से बहुत ज्यादा अमीर हो जाऊंगा। इसमें आप जानते हैं कि अस्सी नब्बे रुपए का खर्चा भेजने में, अस्सी रुपए के अराउंड कम से कम पंद्रह पेपर, कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं तो सौ रुपए के पंद्रह पेपर भी छपेंगे, तो सौ सवा सौ के ये कितने हो गए आप देखोगे लगभग दो सौ पच्चीस। बाकी एनवलप, इसमें ओ एम आर शीट, ये सारा अगर आप देखोगे तो मैं इसमें क्या बचाऊंगा, ऊपर से सारी की सारी, क्योंकि मैं इसमें प्रैक्टिस और आपको बेच दे रहा हूं एप्लीकेशन पर, तो।